Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज हम आप लोग के लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं, rate analysis of plastering. Pla, plastering जब घर में करते हैं तो उसका rate analysis कैसे करते हैं, labour cost, material cost plus अपना जो भी है material कॉस्ट हो गया, labour कॉस्ट हो गया, पानी कितना, पानी का चार्ज क्या लगेगा, total cost of material and labour कितना लगेगा, तो ये कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट कितना होगा, पर स्क्वायर मीटर खर्चा कितना आएगा, ये सब मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो हमारी वीडियो के ध्यान से देखना, लास्ट तक देखना। आप एक भी पॉइंट में नहीं, छः स्टेप में बताऊंगा, पाँच से छः स्टेप में ये पूरा कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आपको, ताकि हम, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए और आप अच्छे से कैलकुलेशन कर सको। आप civil इंजीनियर हो, सुपरवाइज़र हो, आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है calculation of the rate analysis of plastering twelve M M. यहाँ पे ट्वेल्व एम एम दिया हुआ है, ट्वेल्व एम एम थिकनेस, इसका थिक ट्वेल्व एम एम मतलब ट्वेल्व एम एम की थिकनेस रहेगी। Cement plaster on both side of wall, both side of wall, wall की साइज दिया हुआ है टेन मीटर लेंथ और टेन मीटर हाइट, लेंथ हाइट, तो बोथ साइड दिया हुआ है, दोनों साइड पे। तो यूजिंग सीमेंट रेशियो, हमें उसका रेशियो यूज़ करना है वन इस टू थ्री का, one bag cement three bag sand, ठीक है। तो हमें गिवन क्या दिया हुआ है, surface area of wall both side, both side मतलब इंटू टू करेंगे, टू इंटू टेन इंटू टेन, तो टोटल क्वांटिटी हमारा निकल गया टू हंड्रेड मीटर स्क्वायर, ठीक है। टू हंड्रेड मीटर स्क्वायर निकल गया, ये सरफेस एरिया निकल गया वॉल का। अब वॉल्यूम ऑफ वर्क कितना, वॉल्यूम ऑफ वर्क क्या होगा हमारा, वॉल्यूम ऑफ वर्क हो जाएगा, तो ये हमारा टू हंड्रेड हुआ, two hundred into twelve M M है, एम एम को मीटर में कन्वर्ट करते हैं जीरो पॉइंट जीरो फोर, तो ये हमारा two point four zero metre cube, ये हमारा वॉल्यूम ऑफ वर्क हो गया, जो इतने, इतने वॉल्यूम में हमारा काम होगा। अब सीमेंट, सीमेंट मोटर रेशियो हमारा क्या हुआ था, वन, वन इस टू थ्री हुआ था, क्वेश्चन में दिया हुआ वन इस टू थ्री, आप देख सकते हो। तो स्टेप वन, तो अब हम स्टेप वन पे जाते हैं, calculation of material, required material, ये कितना material लगेगा। सबसे पहले निकालेंगे वॉल्यूम ऑफ वर्क, हमारा कितना है टू पॉइंट फोर जीरो दिया हुआ है। इसमें क्या करेंगे, टोटल वॉल्यूम दिया हुआ है, तो इसमें क्या है, add extra thirty percent to fill up joint और अनइवन सरफेस। जो जॉइंट रहता है उसमें थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा material लगता है, क्योंकि ऊपर में अलग रहता है, ट्वेल्व एम एम का दिया हुआ है, ट्वेल्व एम एम थिकनेस ही डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। तो हम ऐड एक्स्ट्रा ऐड करते हैं ताकि जो हमारा गैप रहता है, फिलिंग विलिंग करना रहता है, उसके लिए थर्टी परसेंट उसका फिलअप करेंगे। तो क्वांटिटी ऑफ मोटार क्या हो जाएगा, जो मोटार हम भरेंगे गैप में, तो वन पॉइंट थ्री, थर्टी परसेंट का one point three into two point two four, इसको टोटल वॉल्यूम ऑफ वर्क से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आ जाएगा three point one two metre cube.
ये ऐड एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट किए तो अब add extra twenty five percent for void to get dry volume of mortar, मतलब इसमें एक्स्ट्रा ट्वेंटी फाइव ऐड करेंगे, जो वॉइड रहेगा अंदर गैप उप रहेगा वो फिल हो जाए, तो उसको ड्राई वॉल्यूम ऑफ उसको क्वांटिटी ऑफ मोटार निकाल लिया। अब ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोटार निकालने के लिए हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट दिया होता है, वन ट्वेंटी फाइव इंटू जो हमारा वॉल्यूम ऑफ ये आया, क्वांटिटी ऑफ मोटार आया, मोटार से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि मोटार भर रहे तो मोटार से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री पॉइंट वन टू आया तो उसको थ्री पॉइंट वन टू से मल्टीप्लाई करेंगे वन ट्वेंटी फाइव परसेंट का वन पॉइंट टू फाइव से, तो हमारा आ जाएगा three ninety three point nine zero metre cube area. तो ये हमारा हो गया। तो फिर उसके बाद हम आते हैं add extra five percent of wastage, जो हमारा नीचे गिरेगा माल, जब हम लगाएंगे वो माल नीचे गिरेगा तो उसको material को क्या बोलेंगे, वॉल्यूम, इसलिए एक्स्ट्रा ऐड करते हैं ताकि material कम ना पड़े। तो वॉल्यूम ऑफ मोटार हमारा क्या हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव परसेंट का वन पॉइंट जीरो फाइव इंटू जो हमारा ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोटार है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हमारा जाएगा four point one zero metre cube. तो ये हमारा हो गया। तो ये हम कैलकुलेशन कर लिए material का। अब हमें कैलकुलेशन ऑफ द material हमारा टोटल कितना आ गया, वॉल्यूम ऑफ मोटर कितना आ गया फोर पॉइंट वन जीरो। तो यहाँ पे हमारा four point one zero metre cube total हो गया। अब इसमें ये हम क्वांटिटी निकाल लिए कि इतना material लगेगा, लेकिन इसमें सीमेंट कितना लगेगा, Sand कितना लगेगा, वो हम कैसे निकालेंगे, तो quantity of cement निकालेंगे इसके, इसके हिसाब से जो हमारा टोटल वॉल्यूम निकला तो फोर पॉइंट वन जीरो, तो हमारा one bag cement plus sum of ratio होता है one plus three four into one, cement कितना है वन है तो इंटू वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा one point zero two five metre cube. ये हमारा सीमेंट निकल गया, मीटर क्यूब में निकला। मीटर क्यूब से बैग में कन्वर्ट करने के लिए नंबर ऑफ बैग, अब into density, into density one double four zero, इससे मल्टीप्लाई करोगे तो भी आपका, उसके बाद फिर फिफ्टी से डिवाइड करोगे तो भी आपका ट्वेंटी नाइन में ऑलमोस्ट थर्टी बैग निकल गया, ठीक है, थर्टी बैग निकल जाएगा। तो अब सीमेंट निकल गया थर्टी बैग, ठीक है। तो अब हमारा क्वांटिटी ऑफ Sand कितना निकलेगा, क्वांटिटी ऑफ Sand निकालेंगे same one plus three into sand की क्वांटिटी क्या है, तीन थ्री है, वन इस टू थ्री दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे आपको वन इस टू थ्री दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो आप यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई करें तो हमारा three point zero eight metre cube हमारा Sand निकल गया। तो ये हमारा सीमेंट तीस बैग निकल गया, sand three point zero eight metre cube निकल गया। तब हम इसको क्या करेंगे, स्टेप टू में इसका क्या करेंगे, आप इंजीनियर हो तो आपको ये करना पड़ेगा। स्टेप टू में कॉस्ट ऑफ material निकालेंगे। अब ये हमारा cost of material calculation of required material हो गया। अब cost of material, cost of material कैसे निकालेंगे, हमें रेट पता होना चाहिए तभी rate analysis करेंगे, ऐसे तो कर नहीं सकते। तो हम यहाँ पे एक टेबल बना लिया हमें, आप देख सकते हैं serial number, particular of material, material का नाम, यूनिट कौन कौन सा, सीमेंट का क्या यूनिट है, Sand का क्या यूनिट है, क्वांटिटी कितना कितना आया जो हम निकाले, रेट पर यूनिट, एक, एक पर यूनिट का रेट क्या है, अमाउंट कितना लगेगा। तो यहाँ पे सीमेंट Sand, ठीक है, ये हमने सीमेंट हम बैग में निकाले यहाँ पे, और Sand हम मीटर क्यूब में निकालें, इसलिए मीटर क्यूब। सीमेंट की क्वांटिटी क्या निकली है, तीस नंबर, तीस बैग, और Sand की क्वांटिटी है थ्री पॉइंट जीरो एट, ठीक है। अब यहाँ पे रेट क्या है, सीमेंट एक बैग का रेट है चार सौ रुपये, यहाँ पे एक मीटर क्यूबिक का रेट है ग्यारह, ग्यारह सौ रुपये, ठीक है। तो अब इसको और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा टोटल नंबर ऑफ अमाउंट निकल जाएगा। तो टोटल कॉस्ट ऑफ material हमारे यहाँ पे हो गया पंद्रह हज़ार तीन सौ अट्ठासी पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो पैसे, ठीक है। तो ये हमारा कॉस्ट ऑफ material है, जो हम material निकाले उसका, जो हमारा ये material जो भी कैलकुलेशन किए उसका हम यहाँ पे टोटल अमाउंट निकाल लिए कि इतना खर्चा आ रहा है material का, material हमें इतने रुपए का पूरा आ जाएगा। तो अब हम जाएंगे स्टेप थ्री में। तो मैं आपको स्टेप थ्री बता दूं। स्टेप थ्री में क्या है, कॉस्ट ऑफ labour. अब यहाँ पे हम material का निकाल लिए, material का खर्चा इतना हो गया, तो अब हमारा labour का खर्चा क्या होगा। तो let's assume work should be done in one day, एक, एक दिन का निकालते हैं, एक दिन का कितना, तो labour calculation for the two hundred metre cube, two hundred metre square area, जो हमारा टू हंड्रेड मीटर स्क्वायर का एरिया उसका कैलकुलेशन, उसमें हेड मेशन रिक्वायर्ड कितना लगेगा, वन बाई टू। तो सो इसको क्या करें, दो सौ मीटर स्क्वायर में, तो one by two into ten, दस मीटर स्क्वायर पे into ten into two hundred, दस नंबर ये निकल गए। मेसन रिक्वायर्ड फॉर मेसन, ये हेड मेसन था, अब यहाँ पे mason required one for ten metre cube, ten metre square, so दो सौ मीटर स्क्वायर के लिए कितना लग जाएगा हमें, चालीस नंबर, बीस नंबर, ठीक है। मजदूर रिक्वायर्ड फॉर टू फॉर दस मीटर स्क्वायर, दो मजदूर दस मीटर स्क्वायर के लगेगा, तो हमारे दो सौ मीटर स्क्वायर के लिए कितना मजदूर लग जाएगा, चालीस नंबर। आप कैलकुलेशन करके आप देख लो, ये आपको समझ में आ जाएगा, मैं समझा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अब कूली और वुमेन मजदूर, वुमेन मजदूर कूली, उसको, उसका कितना नंबर रिक्वायर रहेगा, दो नंबर रिक्वायर रहेगा दस मीटर स्क्वायर के लिए ऑब्वियसली, तो दो सौ मीटर स्क्वायर के लिए कितना नंबर आ जाएंगे, वो भी, वो भी चालीस नंबर आ जाएंगे, ठीक है। अब बिस्ती, बिस्ती रिक्वायर्ड कितना रहेगा, थ्री बाई फोर, फोर दस मीटर स्क्वायर के लिए, तो इसका, इसका कितना आ जाएगा, बिस्ती आ जाएगा हमारा पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर बिस्ती लगेगा। तो अब ये जो हम निकाले cost of labour, cost of labour ये इतना इतना निकाल लिए, तो फिर अब हम इसका टेबल बनाएंगे। आपको टेबल बनाना ज़रूरी है ताकि सामने वाला ये ना देखे, ये देखे पहले टेबल में, उसको सब कुछ समझ में आ जाना चाहिए। तो हेड मेसन हमने निकाला था, मेसन निकाला था, मे, मेल मजदूर निकाला था, कूली वुमेन मजदूर निकाला था, भिस्ती निकालना था, टीपी टोटल ये टीपी निकाला है, इसका फोल्डिंग लगाया वो भी निकाले। तो यहाँ पे हमने मैं कितना कितना दस नंबर बीस नंबर ऐसा मैंने टेबल बना लिया। इसका पर डे का कॉस्ट, पर डे खर्चा कितना आ रहा है वो निकाल लिया वन डे में, और हमें टोटल कितने नंबर लगे एक दिन में, दस नंबर इंटू पाँच सौ, पाँच हज़ार, ऐसे करके हमने टोटल कॉस्ट ऑफ labour निकाला। तो मेरा चौवालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये का labour लग रहा है पर डे, एक दिन में चौवालीस हज़ार सात सौ पचास का labour लग रहा है और एक दिन में हमारा कॉस्ट ऑफ material कितना लग रहा है, पंद्रह हज़ार तीन सौ अड़तीस लग रहा है, ठीक है। तब हम जाएंगे स्टेप फोर में। स्टेप थ्री हो गया, स्टेप फोर में क्या होगा, स्टेप फोर में हम total cost of material and labour, जो हमने पहले material का निकाले थे फिर labour का निकाले थे, वो हम कैलकुलेट करेंगे यहाँ पर। Total cost, cost of material plus cost of labour. तो कॉस्ट ऑफ material हमारा क्या था पंद्रह हज़ार तीन सौ अट्ठासी, कॉस्ट ऑफ labour क्या था चवालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये, तो हमारा टोटल आ जाएगा साठ हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये। Total cost of labour plus cost of material, तो टोटल हमारा हो गया यहाँ पे साठ हज़ार एक सौ अड़तीस। तो अब हम लास्ट स्टेप में जाते हैं, स्टेप फाइव। इसमें क्या करते हैं, कैलकुलेशन ऑफ वाटर चार्ज, जो हमारे साइड पे पानी का यूज़ हुआ और कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट कितना हुआ ये काम करने के बाद, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। <clears throat> तो हम वाटर चार्ज का ले लेते हैं वन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। टोटल, टोटल बजट, टोटल जो भी हमारा काम हुआ है पैसे का, उसका वन पॉइंट फाइव परसेंट लेंगे तो हमारा कितना ये होता है, पानी का खर्चा कितना आता है, वन पॉइंट फाइव परसेंट ऑफ साठ हज़ार एक सौ अड़तीस, जो हमारा टोटल आया है उसका वन पॉइंट फाइव परसेंट लेंगे तो हमारा नौ सौ दो रुपया सात पैसा ये आया है, पानी का खर्चा आया है नौ सौ दो रुपया सात पैसा। तो फिर इसमें क्या करेंगे, अब, अब कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट निकालेंगे, वाटर चार्ज निकाल दिए, कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट निकालेंगे ten percent, ten percent of for contractor profit. तो टोटल बजट का टेन परसेंट निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा छः हज़ार तेरह रुपये अस्सी पैसे, ठीक है। ये छः हज़ार तेरह रुपये अस्सी पैसे आ गए। तो ये हमारा कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट निकल गया छः हज़ार इतने काम में दो सौ मीटर स्क्वायर में। अब यहाँ पे ग्रैंड टोटल करेंगे, ग्रैंड टोटल करना क्योंकि पूरा कैलकुलेशन करना कि कितना खर्चा हो गया। तो टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट ये अपना स्टेप फोर में है, total cost plus water charge, water charge जो हमने निकाला स्टेप फाइव में, वाटर चार्ज हमारा कितना आ गया ये। फिर इसके बाद कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट जो हमने ये निकाला कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट, ठीक है। तो अब हम क्या करें, टोटल कॉस्ट हमारा है साठ हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये, साठ हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये। अब हमें वाटर चार्ज यहाँ पे निकाले नौ सौ दो रुपये यहाँ पे, फिर कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट हमने यहाँ पे निकाले छः हज़ार तेरह रुपये, छः हज़ार तेरह रुपये, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है ना, अच्छे से ध्यान से देखना वीडियो। तब यहाँ पे इसको टोटल करेंगे तो हमारा आ जाएगा इतना छः सड़सठ हज़ार संतावन तिरपन रुपये सतासी पैसे, तो ऑलमोस्ट सड़सठ हज़ार चौवन चौवन रुपये आ जाएंगे टोटल कॉस्ट, ठीक है। तब हम यहाँ पे निकालेंगे the total cost is required plastering work. अब हमारा जो भी काम हो, होगा, जो भी काम दो सौ मीटर स्क्वायर में होगा, इतने पैसे में labour कॉस्ट, material, labour भी आ जाएगा, material भी आ जाएगा, कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट भी निकल जाएगा, पानी का खर्चा भी निकल जाएगा, ठीक है, सब निकल जाएगा, इसमें इतना पैसा लगने वाला है। तो दो सौ मीटर स्क्वायर के लिए, कितने के लिए, दो सौ मीटर स्क्वायर एरिया के लिए, plaster के लिए बारह एम एम का थिकनेस होना चाहिए। तब हम ये दो सौ मीटर का स्क्वायर का एरिया निकल गया, ठीक है, क्वांटिटी। अब एक मीटर दो सौ मीटर में इतना लगेगा पैसा, तो एक स्क्वायर मीटर में कितना लगेगा, तो एक स्क्वायर मीटर में रेट पर स्क्वायर मीटर में, तो जो हमारा टोटल कॉस्ट आया, ग्रैंड टोटल आया है, ठीक है, उसको हमारा कितना दो सौ मीटर स्क्वायर के एरिया का काम है तो उसको दो सौ एरिया मीटर स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे तो हमारा आएगा three thirty five point two seven rupees. तो हमारा टोटल जो आएगा पर स्क्वायर मीटर खर्चा वो तीन सौ पैंतीस रुपये सत्ताईस रुपये आएगा। तो होप आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।